नमस्कार दोस्तों, welcome back to Money Matters। Question आया है heranba industries के ऊपर और इस स्टॉक के ऊपर सबसे ज्यादा पूछा गया था हमारे से क्वेश्चन, तो आज इसका वीडियो हाजिर है। बात करेंगे heranba industry क्या कर सकती है क्या नहीं। जैसा कि आपको स्क्रीन पे फिलहाल दिख रहा होगा, स्टॉक जो अपने हाई से 72% टूट चुका है, तो क्या यहां से वापस ऊपर जा सकता है या अभी और ये स्टॉक जो है टूटता जाएगा। सारा एनालिसिस करना है, फंडामेंटल भी देखेंगे, टेक्निकल भी देखेंगे, लेकिन सबसे पहले इस चीज का ध्यान दीजिए, जो भी हम बात कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज के लिए और आपको सिखाने के लिए है। और आपका भी कोई ऐसा क्वेश्चन हो कमेंट में आप जरूर बिंदास निसंकोच बता सकते हैं। जैसे इस स्टॉक का नंबर लगा है, हो सकता है अगला स्टॉक शायद आपके ही जो सजेस्ट किया हुआ टॉपिक है उससे रिलेटेड हो जाए, तो ध्यान रखिएगा। और साथ में जो भी हम बात कर रहे हैं वो एजुकेशन के लिए, किसी भी टाइप की बाय सेल होल्ड की रिकमेंडेशन समझने की गलती ना करें, आपको भारी नुकसान हो सकता है। मैं आपको ये जरूर दिखाऊंगा जो बाय करना चाहते हैं उनके पास क्या क्या ऑप्शन है चार्ट के ऊपर, और सेल करना चाहते हैं उनके लिए क्या समझदारी है चार्ट के हिसाब से। चार्ट के हिसाब से भी क्या हो सकता है हम उसकी बात कर रहे हैं और ज्यादा हम कोई बात नहीं कर रहे हैं, ना कोई रिकमेंडेशन दे रहे हैं। सबसे पहले स्टॉक आपको दिख रहा होगा कि यहां पर मंथली चार्ट है, ये लिस्ट होती है कंपनी लास्ट ईयर मार्च के, सॉरी 2 साल पहले मार्च 2021 में लिस्टिंग से लेके अभी तक लगभग 2.5 साल हो गया, स्टॉक नेगेटिव 72% रिटर्न दे चुका है। अब यहां से क्या होगा देखने वाली बात तो ये है। तो अब करते हैं इसके लिए पहले फंडामेंटल्स को चेक। फंडामेंटल देखें तो बहुत छोटी कंपनी है, सिर्फ 1500 करोड़ के लगभग का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी 13 के आसपास चल रहा है। ROC ROE मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। बुक वैल्यू ही स्टॉक की 204 रुपए है, जो कि और अच्छा साइन है। अगर बात कर ली जाए इसके प्रमोटर्स की होल्डिंग की तो लगभग 75% होल्डिंग है, बहुत गजब साइन है। डेट फ्री कंपनी है। ईपीएस 27 रुपए का ईपीएस है लगभग, जहां आज हम खड़े हैं अगर उससे मैं कैलकुलेट करूं तो ये लगभग 8 से 9% का ईपीएस होता है, तो इतना तो बहुत अच्छा माना जाएगा अगर करंट मार्केट प्राइस से उसके साथ कंपेयर करूं तो। और यहां पे बात कर लीजिए प्रॉफिट की ग्रोथ तो -41% रही है, जो कि रीजन है इसकी पिटाई का। अब न्यूज अब आई है ना, काम पहले हो गया प्राइस में, क्योंकि आपको बाद में पता चलेगा। आगे देखिए प्रॉफिट की ग्रोथ के बाद में फ्री कैश फ्लो को देखिए 159 करोड़ अच्छा है। मार्केट कैप सिर्फ 1 की और पीजी रेशियो 1 के भी नीचे, ये डेफिनेटली अंडर वैल्यूड है मेरे हिसाब से, और मैं गलत हो सकता हूं, मेरे हिसाब से कंपनी अंडर वैल्यूड है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स के ऊपर। अब ये कंपनी करती क्या है ये भी बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, तो मैं समझा देता हूं। कंपनी क्या करती है, 1994 से काम कर रही है, मैन्युफैक्चरिंग करती है एग्रोकेमिकल्स की, जैसे इंसेक्टिसाइड्स हो गया, हर्बिसाइड्स हो गया, फंगिसाइड्स हो गया, अदर पेस्ट कंट्रोल रिलेटेड जो चीजें वो बनाती है, जो कि आप में से अगर कोई फार्मर है तो उसको पता होगा। आइए क्वार्टरली रिजल्ट को देखते हैं। मार्च 2020 में कंपनी 214 करोड़ की सेल्स करती है, प्रॉफिट करती है 26 करोड़ का, ओपीएम होता है 12% का। राइट now 259 crore की सेल्स, 9% का ओपीएम टूटा है और प्रॉफिट भी सिर्फ 14 करोड़ का रहा है। तो पिटाई होगी नहीं क्या? डेफिनेटली होगी। दो क्वार्टर से 14-14 करोड़ के प्रॉफिट आ रहे हैं और इससे पहले सबसे अच्छा जो क्वार्टर गया है इनका वो गया है सितंबर 22 का, जिसमें 423 करोड़ की सेल्स थी, 16% का ओपीएम था और प्रॉफिट बचे थे आफ्टर टैक्स 48 करोड़ के। लेकिन इसी टाइप के प्रॉफिट तो मार्च 21 में और जून 21 में भी आ चुके 45, 43, 47, 46 करोड़ के, लेकिन उससे आप टूटे हो तो आपकी पिटाई होनी लाजमी थी, वो हो रही है। अब आगे क्या होगा वो हमें चार्ट पे पता चलेगा, लेकिन इतना तो पता चलता है कंपनी प्रॉफिटेबल है, बिजनेस अच्छा है, साउंड बिजनेस और कंपनी अच्छा काम करती है। इसकी जो अच्छी सेल्स है वो ज्यादातर मुझे सितंबर क्वार्टर में देखने को मिल रही है। सितंबर और दिसंबर के बीच सेल्स काफी अच्छी निकल के आ रही है, तो हमें ध्यान रखना होगा। अगर ईयरली P&L की बात की जाए 2016 में 514 करोड़ 515 14 करोड़ सेल्स थी, प्रॉफिट है 17 करोड़ का। लेकिन जैसे ही आप देखते हैं 2019 आता है तो ये डबल हो जाती है, 1000 करोड़ की सेल्स, 75 करोड़ का प्रॉफिट। और यहाँ पर अभी 2023 आ चुका है, लेकिन पिछले 4 साल में उतनी ग्रोथ नहीं आई जो 16 से 19 के बीच आई थी। तो इसी रीजन की वजह से पिटाई तो होनी बनती है। अब देखिए 1324 करोड़ की सेल्स है और 110 करोड़ का प्रॉफिट, जबकि लास्ट ईयर मार्च 22 में आप 189 करोड़ का प्रॉफिट दे रहे हो और 1450 करोड़ की सेल्स कर रहे हो, तो पिटाई नहीं होगी, डेफिनेटली होगी। लेकिन क्या सिचुएशन हमेशा ये रहेगी, ये देखने वाली बात होगी। अगर 5 साल की कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखो 12%, 3 साल में भी 12%, यानी हर साल 12% दर से इसका सेल्स बढ़ता है। प्रॉफिट ग्रोथ 5 साल में 19 है, लेकिन 3 साल में काफी कम है, 4 आ रही है, जिसकी वजह से इसकी पिटाई हो रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी 25% के आसपास है, बहुत अच्छी चीज है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आगे चलते हैं, अगर बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग की, तो प्रमोटर्स के पास में 75 और यहाँ पर प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, 74.15 थी और देखिए 74.90 तक बढ़ा दी, ये बाय कर रहे हैं। साथ में ये देखिए पिछले 90 दिनों से प्रमोटर्स यहाँ पे बाइंग डाल रहे हैं, इस बात को आप ध्यान में रखिए। पब्लिक के पास सिर्फ 23-24% की होल्डिंग है, FIIs और DIIs के पास में मिला के 1.21% की होल्डिंग है लगभग, और पब्लिक के पास 23-24% की। ज्यादातर होल्डिंग किसके पास? प्रमोटर्स के खुद के पास। तो अपनी कंपनी के शेयर 900 रुपए से 300 रुपए अच्छा टिक जाएंगे क्या जब ये फंडामेंटल्स ठीक ठाक है? तो आपको क्या लगता है? मुझे जो लगता है वो तो मैं चार्ट पे करूंगा चर्चा। Let's do chart पे चर्चा। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा अब चार्ट जो हमारे सामने चल रहा है क्लियर। देखिए इस अपर पॉइंट से लोअर पॉइंट आते आते स्टॉक 72% टूटा। वीकली चार्ट आपके सामने है, चलिए मैं इसे डिलीट करता हूं। ध्यान से समझिए स्टॉक में हो क्या रहा है। और यहां पर मैं आपके सामने एक चीज और लगाऊंगा, डेली चार्ट पे लगाऊंगा वो, लेकिन पहले वीकली चार्ट को समझिए। स्टॉक के लिए एक मेजर रेजिस्टेंस जो होगा वो अब 440 का लेवल होने वाला है। यहां से स्टॉक ने एक बड़े गैप डाउन को करके नीचे की साइड जर्नी पूरी करी थी, 280 रुपए के आसपास तक स्टॉक गया था, ये बात हमें पता होनी चाहिए, उसके भी नीचे गया था। अभी स्टॉक 370 के आसपास चल रहा है और यहां पर कुछ साइन आए हैं कि स्टॉक में थोड़ा सा जो है वो मूड चेंज होकर ऊपर की साइड निकलने की कोशिश हो सकती है, बट अल्टीमेट प्रेशर रहेगा 440 और 480 की रेंज में, सबसे बड़ी एक प्रेशर की रेंज होगी। लेकिन क्या ये स्टॉक अभी ऊपर नहीं आ सकेगा, समय लेगा या बिल्कुल भी नहीं आएगा, वो डिस्कस करते हैं। तो उसके लिए पहले मैं आपके सामने डेली चार्ट दिखाता हूं कुछ कि ये प्रमोटर जो बाय कर रहे हैं वो यहां पे समझो कि प्रमोटर कर क्या रहे हैं। देखो नीचे आपको वॉल्यूम से रिलेटेड कुछ चीजें दिख रही होगी, देखिए यहां पर ध्यान से देखिए, इधर एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, ये शायद रिजल्ट खराब था उसकी वजह से गैप डाउन ओपनिंग हुई थी। और बाद में देखिए यहां पर जो है मई के अंदर जून के अंदर बाइंग्स आई है और डिस्क्लोजर आया कि प्रमोटर 90 दिन से बाय कर रहे हैं। कहीं ये वाली बाय तो नहीं है सोच के देखिएगा। जहां तक मुझे लगता है यस पॉसिबल है कि ये यही वाली बायस है जो प्रमोटर्स यहाँ से ओपन मार्केट से शेयर्स को बाय कर रहे हैं। तो अब ये भी हमने देखा एक चीज कि प्रमोटर्स बाय कर रहे हैं। साथ में अगर मैं यहाँ पे डेली चार्ट पे आपको लगा के दिखाऊं 200 डेज का ईएमए, ध्यान से देखिए दोस्तों, जब से कंपनी लिस्ट हुई है तब से लेके अभी तक का पूरा डाटा आपके सामने है। एक बार भी 200 डेमा के ऊपर जाके सस्टेनेबल मूवमेंट है वो नहीं दिखाया, सस्टेन नहीं किया। और अभी ये 200 डेमा भाई साहब कहाँ आ रहा है? ये आ रहा है इसी प्राइस के पास में, कहाँ पे? 410-12 पे, यहाँ पर आ रहा है 410-12 के आसपास। यानी इसके ऊपर निकलेगा तो पहली बार 200 डेमा के ऊपर आएगा। अब मेरा एक क्वेश्चन है कि अगर कोई स्टॉक 200 डेमा के नीचे ही चल रहा था लिस्टिंग के बाद से अभी तक, तो अब ऊपर आएगा तो कुछ तो शायद पॉजिटिव हो सकता है कि नहीं हो सकता है? हो सकता है, ये कह रहा हूं, हो सकता है कि नहीं हो सकता है? हो सकता है ना, पॉसिबिलिटी है ना, गारंटी तो नहीं है लेकिन पॉसिबिलिटी बिल्कुल है, 100% पॉसिबिलिटी है, गारंटी 0% है। पॉसिबिलिटीज 100% होगी कि इस लेवल के ऊपर स्टॉक में एक मूव आएगा ही आएगा। बहुत अच्छी बात है क्योंकि इसका ज़्यादा डाटा हमारे पास अवेलेबल है नहीं, तो इतना एनालाइज करना जरूरी था। इसके अलावा अगर मंथली चार्ट को भी हम यहाँ पे ध्यान से देखें, have a look at the monthly chart, तो ध्यान से समझने की कोशिश करिए दोस्तों कि मंथली चार्ट पे स्टॉक जो है back to back, back to back नीचे नीचे जा रहा था। यहाँ पर देखिए जब से ब्रेकडाउन हुआ था, स्पेशली इस ब्रेकडाउन के बाद में ये देखिए ये रेड कैंडल के हाई के ऊपर नहीं आ रहा था, यहां पर इस रेड कैंडल के हाई के ऊपर ये आया। और अब देखिए ग्रीन कैंडल का जो लो है वो इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब ये लास्ट ग्रीन कैंडल का लो है वो है 320 के पास में, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। पहले रेड कैंडल का हाई आप नहीं काट रहे थे, अब ग्रीन कैंडल का लो नहीं काट पाओगे क्लोजिंग बेसिस मंथली पे, ये ध्यान रखना मंथली क्लोजिंग बेसिस पे। अभी आप 370 के पास चल रहे हो, 320 के नीचे आपका मेजर जो है वो सपोर्ट है, उसके नीचे आपके ज्यादा दिक्कत आने वाली है। तो चलिए इसको लगा के देखते हैं एक बार। यहां पर मैं लाइन लगा देता हूं 320-25 के आसपास, मैं यहाँ पे एक लाइन लगाता हूं और इसको हम चेक करते हैं डेली चार्ट और वीकली चार्ट पे। पहले वीकली चार्ट को समझिए। यहाँ पे देखिए इसी लेवल के नीचे जो है हेरनबा में दिक्कत है। आप 320 का लेवल मानिए तब तक अब उसमें एक बार लग रहा है कि यहाँ पे कुछ साइन बुलिश हो सकते हैं, लेकिन प्रॉपर बुलिश होने के लिए उसको 415 410 के आसपास का लेवल जो है वो काटना पड़ेगा। आप इस लेवल को कंसिडर कर सकते हो, इसको काटना पड़ेगा। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि हेरनबा इस एक रेंज के अंदर फंसा हुआ है और कंटिन्यूसली इसका जो ट्रेंड रहा है आफ्टर लिस्टिंग कभी भी बुलिश हुआ ही नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। अब ये प्रॉपर बुलिश हो जाएगा 415 के ऊपर और फिर से नेगेटिव हो जाएगा 320 के नीचे। तो अभी हम कहां खड़े हैं? That is called no trade zone, this is what we call no trade zone. तो ये आपको समझ आया होगा। अब यहां पर हम बात करते हैं करना क्या चाहिए, क्योंकि देखिए मेन कंसेप्ट तो वही है ना। तो मेरा एक क्वेश्चन है आप लोगों से, ऊपर का बाय कर रखा है मानो किसी ने 900 का, 800 का, 400 का, 600 का, 500 का, 700 का, कहीं भी, एक बात बता दो स्टॉक कितना टूट गया? 72% अपने हाई से। अब बेचने में समझदारी है क्या? क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग बढ़िया है, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग ठीक हो रहा है, न्यूट्रल है अभी, लेकिन चांस आई है कि बुलिश हो जाएगा। तो जब इतना डाउन देखा है तो थोड़ा बहुत तो फिर बर्दाश्त करना ही चाहिए और रखना ही चाहिए, ऐसा मुझे लगता है, और मैं 100% गलत हो सकता हूं। तो 72% टूटने के बाद अब बेचने में कोई समझदारी है क्या? मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, बताना चाहें तो। मुझे तो नहीं लगती है अब बेचने में कोई समझदारी है क्या। हाँ, ये जरूर है कि अब एक्यूमुलेशन में यहाँ पे जरूर समझदारी नजर आएगी, कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, हालांकि ट्रिगर बाय नहीं हुआ अभी, बाय अभी ट्रिगर कब होगा? इसके ऊपर होगा। फिर एक टारगेट बनेंगे इसमें 10 से 20% ऊपर के, तब बाय ट्रिगर होगा। लेकिन अभी बाय ट्रिगर नहीं हुआ, लेकिन सेल भी तो नहीं है, ये भी हमें ध्यान रखना होगा। आइए सेकंड चीज, मैं फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं हेरनबा में, तो अभी कर दूं क्या, या फिर ट्रेड करना चाहता हूं? देखो ट्रेड करना चाहते हो ध्यान रखो 415 के ऊपर कुछ बनेगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करना, शायद 10-20% का मूव मिल जाएगा 415 के ऊपर, ये ध्यान रखना। लेकिन इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इस बात को ध्यान रखो कि अभी यहां तो फंडामेंटल तो अच्छे है, लेकिन एक बार में बॉटम बनने के इंडिकेशंस नहीं है, कंफर्मेशन नहीं है, वो 415 के ऊपर है, तो अभी पूरा लेने में समझदारी नहीं है। या तो हाफ बाय किया जा सकता है और उसके बाद में हाफ की प्लानिंग करनी होगी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के, या फिर हाफ बाय करने के साथ साथ एक्यूमुलेशन कर सकते हो, बाकी का धीरे धीरे छोटे छोटे पार्ट्स में उसको एक्यूमुलेट किया जा सकता है, उसमें आपको दिक्कत नहीं आएगी और दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हो। तीसरा, मेरे को अभी इसमें SIP start करनी हो तो कर सकते हैं क्या? SIP वाले तो बिंदास ध्यान दें कि ऐसी कंपनी जो 70% अपने हाई से टूट चुकी हो, 72% अपने हाई से टूट गई और आपको मौका दे रही हो कि मेरे फंडामेंटल्स अच्छे हैं, मेरा बिजनेस अच्छा है, एग्रोकेमिकल का बिजनेस है, तो मुझे लगता है कि SIP उसमें सेफ होती है अगर मिनिमम व्यू आपका 2 से 5 साल का है तो। और जो मुझे लग रहा है हेरनबा के अंदर, वो मैं आपको बता दूं कि स्टॉक देखिए आने को हो सकता है कहीं भी आ जाए, नीचे कहीं भी आ जाए, मुझे नहीं पता, बॉटम बनने के इंडिकेशन नहीं आते तब तक। लेकिन एज अ मैं एक्सपीरियंस से अपने बात करूं, जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि भाई अगर ये स्टॉक आने वाले 5 साल में भी, मैं 5 साल तो बहुत टाइम बोल रहा हूं, 5 साल में भी अगर 300 या 350 की रेंज से अगर वापस 1000 या 950 के लेवल को लेता है तो ये स्टॉक 3 गुना हो सकता है। और आने वाले 5 साल में मुझे लगता है कि हेरनबा ऐसा करता हुआ दिख सकता है, सब्जेक्ट टू कंडीशन कि उसके फंडामेंटल्स ऐसे ही रहे जैसे अभी है। अगर बीच में कुछ चेंज हुए तो अलग बात है, लेकिन अगर ऐसे ही रहे और इसकी ग्रोथ रही ऐसे ही, रिटर्न ऑन इक्विटी ऐसे ही रही, 5 साल में आप देखेंगे कि ये स्टॉक आपको 3 टाइम्स यहां से होता हुआ दिख सकता है, यानी लगभग 900 950 इन लेवल्स को वापस टच करता हुआ या 1000 प्लस दिख सकता है। 5 साल का अगर व्यू है तो ये ध्यान रखिएगा। होने को वो शायद 2 साल में ही हो जाए और होने को शायद 2 साल बिल्कुल चले ही ना, एक 5वें साल ऐसा है कि उसी में हो जाए। लेकिन ये जो ग्रोथ है ना इसकी, ये जो ग्रोथ है और इसका जो फंडामेंटल है ये ठीक लगता है, अच्छा लगता है। और प्लस ये जो वैल्यूएशन है मुझे काफी अट्रैक्टिव लगती है। अगर मैं इस कंपनी का प्रमोटर होता तो मैं भी यहाँ पे बिल्कुल इसको बाय करता। ये मेरा भी आपको कहना और आप समझे उस चीज को तो अच्छा होगा। बाकी देखिए जो मुझे लग रहा था मैंने क्लियरली एक्सप्लेन किया है कि अभी क्या हो सकता है, संभावनाएं क्या क्या है, सब कुछ आपके सामने एक्सप्लेन कर दिया है। अब डिसाइड आपको करना है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के। इसको सिर्फ ज्ञान बढ़ाने के लिए काम में लीजिए और ये सारी चीजें सीखने के लिए वेब एनालिसिस में आइए। डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अगला बैच कब से शुरू हुआ देख लीजिए, जहाँ पे आप 1 to 1 मेरे साथ सीखते हैं। एक टाइम पे मैं एक इंसान को सिखाता हूँ और 1 to 1 सीखने के बाद आप 2 महीने तो कंटिन्यूसली सीखते हैं और उसके बाद लाइफ टाइम ट्रेनिंग ग्रुप का पार्ट रहते हैं, जहां पर आपको कभी भी भविष्य में कोई दिक्कत हो तो उधर हमारा समाधान देने की कोशिश जो है वो होती रहती है। और आप हमसे कॉन्टैक्ट डायरेक्टली भी कर सकते हैं after joining wave analysis course. यानी वेव एनालिसिस एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जहां आप 2 महीने आपको पर्सनली ट्रेन किया जाता है मार्केट से रिलेटेड, और मेरी स्ट्रेटेजीज जो मेरी थ्योरीज है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, नंबर दिए हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ में अगर WhatsApp group से जुड़ना चाहते हैं जहां पे मैं प्रीमियम चार्ट पोस्ट करता हूं तो उसके लिए आपको Zerodha angel UPSTOX Alice में अकाउंट खुलाना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है और हमारे को इस नंबर पे डिटेल भेज दीजिए, लिख दीजिए I want to open account, हमारी टीम कॉन्टैक्ट कर लेगी और आपको WhatsApp group में ऐड कर दिया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।